तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल math pathshala पर। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे ebarti wale sawal। दोस्तों इस प्रकार के जो सवाल होते हैं वो बच्चों को बहुत कंफ्यूज कर देते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। इसके लिए हमने एक सवाल लिया है, वह सवाल है कि पांच पुस्तकों तथा सात कलमों का मूल्य कितना है, उन्यासी रुपये, और सात पुस्तकों तथा पांच कलमों का मूल्य सतहत्तर रुपये है, तो हमें एक पुस्तक तथा दो कलम का मूल्य बताना है, ठीक है। इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखो पहले तो कि दो वस्तुएं दी हुई हैं, एक तो दिया हुआ है पुस्तक, एक दी हुई है कलम, ठीक है। दोनों राशियां या दोनों वस्तुएं अलग अलग हैं, तो इनका जो मान निकलेगा वो भी अलग अलग होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो पहले तो माना कि, यहाँ पर मान लेते हैं, माना माना कि एक पुस्तक, एक पुस्तक का मूल्य, ठीक है, एक पुस्तक का मूल्य हम क्या मान लेते हैं, एक सौ रुपये, ठीक है, इतना क्लियर है। अब इसके बाद हमको क्या करना पड़ेगा, यह तो था पुस्तक का मूल्य, अब लिखेंगे हम कलम का मूल्य, तो लिखेंगे यहाँ पर एक कलम, एक कलम का मूल्य, ठीक है, वो कितना है, इसको y मान लेते हैं, दिया नहीं है तो y मानेंगे, ठीक है। यानी एक पुस्तक का तो मूल्य एक सौ रुपया मान लेते हैं, एक कलम का मूल्य y रुपये मान लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखो पांच पुस्तकों तथा सात कलमों का मूल्य, पहली शर्त क्या कहता है कि पांच पुस्तकों तथा सात कलमों का मूल्य उन्यासी रुपये है। तो यहाँ पर देखो ये तो क्या थी पुस्तक, और ये क्या है कलम, तो पांच पुस्तकों अर्थात इसको पांच एक्स लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि एक पुस्तक का मूल्य तो एक्स है, तो पांच पुस्तकों का मूल्य पांच एक्स प्लस यहाँ पर देखो सात कलमों का मूल्य, तो सात कलमों का मूल्य, एक कलम का मूल्य कितना है वाई रुपये है, तो सात कलमों का मूल्य कितना हो जाएगा सात वाई हो जाएगा। तो यहाँ पर लिख लो सात वाई बराबर मूल्य कितना है उन्यासी रुपये, ठीक है। इसको तो मान लो समीकरण एक, इतना क्लियर है। इसके बाद आपको क्या करना होगा दोस्तों, वापस दूसरी शर्त में जाना पड़ेगा। दूसरी शर्त क्या कहता है कि सात पुस्तकों, सात पुस्तकों, तो एक पुस्तक क्या है एक्स, तो सात पुस्तकों यानी सात एक्स प्लस, फिर कहता है पांच कलमों का मूल्य, तो एक कलम का मूल्य कितना है वाई रुपये, ठीक है, एक कलम का मूल्य कितना है वाई रुपये, तो पांच कलमों का मूल्य प्लस पांच वाई बराबर कितना है टोटल सतहत्तर रुपये। तो यहाँ पर लिखो सतहत्तर रुपये, इसको मान लो दोस्तों समीकरण दो, ठीक है। अब इसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, दो समीकरण हमारे पास बना ली है अपन ने इस सवाल के माध्यम से।
अब इनको सोल्व करेंगे। आप दोस्तों इसको तीन विधियों से सोल्व कर सकते हो, ठीक है। वो विधियां हैं, एक तो वज्रगुण विधि, एक विलोपन, एक प्रतिस्थापन। सबसे अच्छी है प्रतिस्थापन, उससे थोड़ी ठीक है विलोपन। तो इस विलोपन में क्या होता है, कम लिखना पड़ता है, ठीक है। तो हम विलोपन विधि से इसको, इन दोनों समीकरणों को क्या करेंगे, हल कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये तो है समीकरण एक, तो हम क्या करेंगे, समीकरण एक यहाँ पर लिखो, समीकरण एक में सात का गुणा इस समीकरण पूरी एक से गुणा करवा देते हैं। एक्स का गुणांक कितना है, सात, तो इस सात का गुणा समीकरण एक से करवा देते हैं। तो यहाँ पर लिखो समीकरण दो में, समीकरण दो में एक्स के गुणांक का गुणा किससे करवा रहे हैं, समीकरण एक से करवा रहे हैं। यानी समीकरण दो में एक्स के गुणांक का गुणा समीकरण एक से करवाने पर, ठीक है, समीकरण एक से करवाएंगे। तो ये इधर लिखो सात, ठीक है, और पाँच एक्स लिख लिया, और प्लस सात वाई बराबर उन्यासी, ठीक है। अर्थात सात को गुणा करना है समीकरण एक से कर दो पूरी से, तो यहाँ पर ये तो हो जाएगा सात पंजे पैंतीस, पैंतीस एक्स, सात सत्ते उनचास, उनचास वाई हो जाएगा, ठीक है। और इधर सात नाम तिरसठ, और हासिल कैसे छः सात सत्ता उनचास, उनचास और छः कितने हुए, पचपन, ठीक है। और इसको मान लो दोस्तों समीकरण चार, सॉरी समीकरण तीन मानेंगे इसको। तो अब हम क्या करेंगे यहाँ पर, इसका गुणा तो हमने किससे करवाया, सात का गुणा, यानी समीकरण दो में सात, एक्स का गुणांक सात है, इसका गुणा समीकरण एक से करवाया। अब हम पाँच का गुणा किससे कराएंगे, समीकरण दो से करवाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लिख दो, यहाँ पर क्या लिखेंगे कि समीकरण एक में, समीकरण एक में x के गुणांक, x के गुणांक, x के गुणांक का गुणा, x के गुणांक का गुणा किसे करवाएंगे, समीकरण दो से करने, समीकरण दो से करने पर, ठीक है। इसका गुणा समीकरण दो से करवा देते हैं। तो यहाँ पर पाँच का पाँच का गुणा करो, सात एक्स प्लस पाँच वाई बराबर सतहत्तर। ठीक है, गुणा करते हैं सातों पंजे पैंतीस एक्स, पाँच पंजे पच्चीस वाई बराबर सातों पंजे पैंतीस और सातों पंजे पैंतीस, पैंतीस और तीन अड़तीस। ठीक है, इसको मान लेते हैं समीकरण चार। ठीक है, इतना क्लियर है। अब आपको क्या करना है, एक पद को हटा देना है, विलोपित कर देना है। तो एक पद को विलोपित करेंगे, यहाँ पर देखता है, देखो कि समीकरण, यहाँ पर लिख दो समीकरण तीन में से चार को घटाने पर। ठीक है, समीकरण तीन में से चार को घटा देते हैं, तो घटाएंगे तो यहाँ पर लिखो पैंतीस एक्स लिख लिया और प्लस के उनचास वाई बराबर पाँच सौ तिरपन, इतना लिखा। समीकरण चार को लिखेंगे नीचे, पैंतीस एक्स प्लस पच्चीस वाई बराबर तीन सौ पचासी। ठीक है, इनके प्लस लगा दो क्योंकि प्लस है, प्लस में है ना, प्लस में है। अब घटाने की बात की गई है, ठीक है, घटाने की बात की गई है तो इनके नीचे सबके नीचे क्या कर दो, माइनस का चिन्ह लगा दो। तो यहाँ पर घटाएंगे तो ये तो कट रहा है क्योंकि पैंतीस एक्स और माइनस पैंतीस एक्स कट जाएगा। ठीक है, यहाँ पर माइनस का है, यहाँ पर भी माइनस का है, यहाँ पर भी माइनस का है। यहाँ पर देखो नौ में से पाँच जाएगा तो चार और चार में से दो जाएगा तो दो, यानी चौबीस वाई बराबर इधर घटाओ, तेरह में से पाँच जाएगा तो आठ और इधर चौदह, चौदह हो गया, चौदह में से आठ जाएगा तो छः, इधर कितना बचा, इधर बचा चार, चार में से तीन जाएगा तो एक। ठीक है, क्लियर है। अब देखो यहाँ पर एक पद हमने विलोपित कर दिया है, एक पद विलोपित कर दिया है तो इसको कैसे करेंगे आगे देखते हैं। देखो चौबीस वाई, चौबीस वाई बराबर एक सौ अड़सठ है। अब चौबीस को, चौबीस का भाग दो इसमें, यानी वाई बराबर यहाँ पर लिखो ये चौबीस वाई बराबर एक सौ अड़सठ, एक सौ अड़सठ है ना, तो वाई बराबर एक सौ अड़सठ बटे चौबीस कर दो। ठीक है, बटे में चला जाएगा। अब चौबीस का भाग दो एक सौ अड़सठ में, तो कितनी बार जा सकता है, गुणा करके देख लेते हैं। चौबीस और इसको गुणा करो सात से करके देखते हैं, सात से आ सकता है, सात चौक अट्ठाईस और सात दूनी चौदह, चौदह और दो सोलह। ठीक है, एक सौ अड़सठ आ रहा है तो कट जाएगा। कितनी बार कटा, y बराबर सात, यानी चौबीस का भाग इसमें कितनी बार जाएगा एक सौ अड़सठ में, सात बार। तो y का मान तो कितना आ गया दोस्तों, सात आ गया। क्लियर है।
अब हम क्या करेंगे, y का मान हम आप समीकरण दो में भी रख सकते हो, एक में भी रख सकते हो, तीन में भी रख सकते हो और चार में भी रख सकते हो। हमारे पास एक, दो, तीन और चार, चार समीकरण उपस्थित हैं। इस y का मान इनमें रखकर x का मान निकाला जा सकता है, ठीक है। तो निकालते हैं, पर लेकिन आपको सिर्फ एक और दो में रखना है। क्यों रखना है? क्योंकि इनमें रखोगे तीन और चार में तो बड़ी संख्या आएगी और काटा पेशी करने में आपको दिक्कत आएगी, ठीक है। तो आपको समीकरण एक और समीकरण दो में रख देना है, जो आसान दिखे वो भी, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर लिखेंगे कि y का मान समीकरण एक एक में रखने पर, ठीक है, y का मान हम समीकरण एक में रख लेते हैं, तो यहाँ पर रखते हैं, ठीक है। ये y का मान हम समीकरण एक में लिखेंगे। समीकरण एक को उतार लो पहले, यहाँ पर पाँच एक्स प्लस सात वाई, ये प्लस सात वाई, ठीक है, बराबर कितना है, उन्यासी। इतना लिख लिया, क्लियर है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, जहां y है वहां पर y का मान सात रख दो, ठीक है। तो पाँच एक्स प्लस सात गुणित सात बराबर उन्यासी, पाँच एक्स प्लस सात सत्ते उनचास बराबर उन्यासी, पाँच एक्स बराबर उधर भेज दो तो उन्यासी माइनस उनचास हो जाएगा, पाँच एक्स बराबर नौ में से नौ जाएगा तो जीरो और सात में से चार जाएगा तो तीन, ठीक है। और x बराबर तीस बटे पाँच कर दो तो कितना बार कटेगा x बटे छः बार, यानी x का मान क्या आ गया, छः आ गया, ठीक है। x का मान क्या आ गया, छः आ गया। अब वापस प्रश्न को पढ़ो, यहाँ पर पढ़ो, बात क्या की गई है कि एक पुस्तक तथा दो कलमों का मूल्य क्या होगा, ठीक है। एक पुस्तक, एक पुस्तक का मूल्य तो क्या माना था, एक रुपया मान लिया था, और दो कलमों का मूल्य दो यानी y बराबर सात आया है तो इसका दुगना क्या होगा, चौदह होगा। तो यहाँ पर लिख देना कि का मूल्य कितना है, एक्स रुपये, तो एक्स बराबर कितना है, छः है, छः का छः लिख देंगे, छः एक्स बराबर छः आया ना, ठीक है। अब यहाँ पर लिखो दो कलमों का मूल्य, ठीक है, y बराबर सात आया है तो दो y बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ पर दो y यानी y की जगह क्या कर दो, सात कर दो, तो कितना हो जाएगा ये ये हो जाएगा चौदह रुपये। ठीक है, अर्थात एक पुस्तक का मूल्य तो छः रुपये है और दो कलमों का मूल्य कितना है, चौदह रुपये हैं। दोस्तों इस प्रकार के सवालों को इस विधियों, इन विधियों से यानी स्टेप बाय स्टेप अपन इसको जमाते हैं समीकरणों के रूप में, उसको बनाते हैं, फिर करते हैं। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।